नमस्कार, Limelight में आपका स्वागत है। इस नए दौर में कला और photography दोनों ही अपनी सीमाओं से परे एक नया रूप इख्तियार कर रही हैं और इसका जीता जागता उदाहरण राजधानी में चल रही ये दिलचस्प फोटो एग्जीबिशन है, जिसमें देश विदेश में मशहूर सत्रह फोटोग्राफर्स का काम प्रदर्शनी पर है। विवान सुंदरम अमृता शेरगिल की तस्वीरों के साथ एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं तो दयानिता सिंह पारसी जीवन की झलक अपनी तस्वीरों में उतार रही हैं।
ये कोई पारंपरिक गैलरी नहीं, बल्कि एक ऐसा घर है जिसकी मरम्मत होने वाली है। आर्ट गोल्फ लिंक्स में फोटोस्फीयर के शीर्षक से ये आधुनिक कला प्रदर्शनी आयोजित हो रहा है। इस प्रदर्शनी में एक दर्जन से अधिक कलाकारों द्वारा खींची गई तस्वीरों को ड्राइंग रूम से किचन और बिजली के बोर्ड तक हर जगह प्रदर्शित किया जा रहा है।
I think we're seeing an explosion of photography happening all over the world, um, with di- digital, digital photography happening, but also specifically within India and Delhi, um, we're seeing um, a lot of the what's traditionally been hand-painted billboards and hoardings being replaced by photo photographs.
मेरे ख्याल से digital photography के साथ सारी दुनिया में photography की बाढ़ सी आ गई है। Bharat में भी हाथ से बने हुए बिलबोर्ड्स की जगह photographs ने ले ली है। शहर के बस अड्डों को ही लीजिए, वो प्रतिमात्मक तस्वीरें या sculptural photographs बन गए हैं।
And if you think of what's happening um, just on the bus shelters here, they're becoming sculptural photographs in many ways, which sort of parallel what the artists are experimenting with.
Photographer Dayanita Singh द्वारा पारसी समुदाय की पोर्ट्रेट्स की हालिया सीरीज इस प्रदर्शनी में एक विशेष सेक्शन है। ये कोशिश है ये जानने की कि लोग फैमिली पोर्ट्रेट से कितने दिलचस्पी रखते हैं।
I've been working on family portraits since ninety-six. That time it was as a retaliation to the kind of imagery that was expected of me being a photojournalist from India.
मैंने प्रतिक्रिया के तौर पर उन्नीस सौ छियानवे में यह सीरीज शुरू की थी, क्योंकि एक भारतीय photojournalist के रूप में मुझसे एक खास इमेजरी की अपेक्षा की जाती थी।
But while doing the work, I just realized people have completely lost, we have all lost that wonderful tradition of making a family portrait.
इस पर काम करते हुए मैंने महसूस किया कि हमारे यहाँ family portrait की परंपरा खत्म हो गई है। अब अगर आप गोवा जाए तो वहाँ पर आपको ये तस्वीरें तीस घरों में टंगी मिलेंगी और पांच पीढ़ियों तक टंगी मिलेंगी।
And so now if you go to Goa, there are about thirty homes where you'll find this photograph, that photograph hanging, and hopefully it'll be there for about five generations.
प्रदर्शनियाँ आती जाती हैं, मगर इस तरह की तस्वीरें अमर रहती हैं।
So, you know, an exhibition like this comes and goes, but that kind of display in somebody's house will probably be there forever.
प्रदर्शनी में भारतीय फोटो स्टूडियोज की कुछ नायाब तस्वीरों के अलावा राम रहमान, शीबा चाची, भारती खैर, कृति अरोरा, अनीता दुबे, विवान सुंदरम की कलाकृतियों के अलावा पर्यावरण के पतन पर औशीम घोष की कलाकृति भी शामिल है। इसके अलावा हेमी बावा और रणबीर कालिका जैसे पेंटरों और मूर्तिकारों ने photography के साथ जो प्रयोग किए हैं वो भी यहाँ प्रदर्शित हैं।
I think uh, photographers, uh, the, sorry, art painters have always taken photographs, but still in our museums and art galleries, photography is not really treated usually as art, where, whereas, but, but there have been more people traveling to the West and they see that there are major Uh, there's a major position held by photography.
मेरे ख्याल से painters भी photography करते हैं और वो photography में कलाकारी दिखाते हैं। अब बहुत लोग पश्चिम की कलाओं से प्रभावित हो रहे हैं, जहां photography को एक कला माना जाता है।
हालांकि फोटोस्फीयर में दिल्ली के छायाकारों को ही शामिल किया गया है, मगर इससे जहां एक तरफ आर्ट photography को प्रोत्साहन मिलेगा, वहीं इससे कला प्रदर्शनी का एक अनूठा रूप भी सामने आया है। Bidisha Roy, Star News.
दो मॉनिटर, एक पियानो और आधा दर्जन ईयरफोन, ये हैं विवान सुंदरम की नई कलाकृति के अंश। विवान ने अपनी मां और अमृता शेरगिल की बहन इंदिरा सुंदरम के नाम पर इसका नाम इंदिरा's पियानो रखा है। विवान सुंदरम ने अपने नाना उमराव सिंह शेरगिल द्वारा खींची गई तस्वीरें लेकर डिजिटल टेक्नोलॉजी की मदद से अपनी मां इंदिरा और हंगरी से संबंध रखने वाली नानी मारी आंतोनित के एनिमेटेड वीडियोस बनाए हैं। वो दोनों शास्त्रीय संगीत की आशिक थीं।
Since I had this object, the piano, but I also wanted to have two monitors.
मेरे पास यह Piano था और मुझे दो मॉनिटरों की ज़रूरत थी।
Uh, so with the headphones, as you are listening, say, to, uh, the fifteen minute video of the mother, the periph- in the peripheral vision, uh, is the daughter, uh, who's, uh, running, in a sense, silent for you.
headphone की मदद से आप माँ को सुन सकते हैं और परिक्रमा पर आप बेटी को देखते हैं। फिर पंद्रह मिनट के video में यह फांद कर बेटी पर चला जाता है। चुनांचे एक परिवार में जहां एक माँ और बेटी हो, वहां बातचीत तो होगी ही।
And, uh, then as the thing loops to the daughter, in the other video would be the mother.
इससे दर्शकों को दूसरे की मौजूदगी का एहसास होता है।
And so in any, uh, family, if there is a, m-, both mother and daughter are, uh, engaged with music, there is already a relationship. So for the viewer also, it becomes a kind of presence that there is always the other.
Private mythologies नामक इस प्रदर्शनी में सुबोध गुप्ता, रणबीर कालिका और सोनिया खुराना सहित आधे दर्जन जाने माने कलाकारों की इलेक्ट्रॉनिक कलाकृतियां शामिल हैं।
There's blurring between film, movie, video, internet, and is this art is the big question. The fact is it is art, and it is relatively new in India.
कलाकार वीडियो और photography जैसे विभिन्न माध्यमों का इस्तेमाल कर रहे हैं।
It's about eight to seven years old, and, uh, there are few artists, but more and more artists are beginning to work in that medium.
दिलचस्प बात यह है कि वो इन तकनीकों के बीच की सीमाएं तोड़ रहे हैं।
France के संगीतकार जॉन फ्रांसवा सायरो ने अपनी कलाकृति डिसलोकेटेड सिटी में शहरी जीवन के बेसुरेपन को एक अंधेरे कमरे में अपने लैपटॉप से निकलने वाले आवाज़ों से दर्शाया है।
Perception of sound without seeing anything, just in pitch black, just to work with your ear.
आपको ध्वनि महसूस करके अपनी तस्वीरें बनानी हैं। मैं तस्वीरों को आवाज़ देना पसंद नहीं करता, क्योंकि आपका सारा प्रत्यक्ष ज्ञान बदल जाता है।
So you have nothing to, to see, just to hear and uh, try to open your mind to what you are hearing.
ये प्रदर्शनी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से आर्ट और टेक्नोलॉजी के बीच की सीमा पहचानने की दिशा में जाने माने कलाकारों की एक और अहम कोशिश है। Pooja Talwar, Star News.